गुणैः संवेष्टितो देहस्तिष्ठत्यायाति याति च आत्मा न गंता ना गंता किमेनम अनुशोचसी। नमस्कार मित्रों मित्रों ये जो श्लोक है ये अष्टावक्र गीता के पंद्रहवें अध्याय का नौवां श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, गुणे संवेष्टितो देहस, अर्थात गुणों से घिरा हुआ शरीर, तिष्ठत्य आयाति याति च, अर्थात रहता है और आता जाता है। आत्मा न गंता ना गंता, अर्थात आत्मा न जाता है न आता है। किमेनम अनुशोचसी, अर्थात क्यों इसका चिंतन कर रहे हो। तो यहाँ पर अष्टावक्र जनक महाराज से कहते हैं कि ये जो गुणों से घिरा हुआ शरीर है ये रहता है और आता जाता है, परंतु आत्मा जो है वह ना तो आता है और ना जाता है। तो इसलिए तुम क्यों इस शरीर का चिंतन करते हो, अर्थात तुम क्यों जो है इस शरीर के बारे में के विषय को लेकर के उसकी चिंता करते हो कि अच्छा ऐसा ना हो जाए वैसा ना हो जाए। तो यहाँ पर हमको यही समझना है कि जब हम अपना जीवन जीते हैं तो अपने जीवन को जीते हुए हम बहुत सारी बहुत सारे शोक से घिरे रहते हैं। और शोक से यहाँ पे अर्थ है सोचना। जो शोक है उसका एक अर्थ बोलते हैं लोग कि अरे तुम तुम दुख मत करो, परंतु शोक का जो अर्थ वैसे होता है वो होता है सोचना। सोचना जो है वह भी वास्तव में वहीं से आता है, शोचसी। तो जैसे गीता में भी श्री कृष्ण कहते हैं ना कि मैं तुम्हें तुम्हारे सारे पाप से मुक्त कर दूंगा अंत में कहते हैं, और फिर कहते हैं कि तुम चिं, तू चिंता मत कर। तो उसमें भी वहाँ पे भी उन्होंने वही बोला, माँ शुचः बोला है। तो शुचः जो है वही वाली बात यहाँ पे भी है कि तुम शोक मत करो, अर्थात चिंतन मत करो, ज़्यादा सोचो मत तुम कि यहाँ पर कि शरीर को लेकर क्या हो रहा है। तो हम जब जीवन जीते तो हम वास्तव में बहुत कुछ सोचते रहते हैं, निरंतर हमारा मन जो है वो सोचने में ही लगा रहता है, और जो विषय हम सोचते हैं वो वास्तव में शरीर को लेकर के ही होते हैं। जैसे हम क्या चिंतन करते हैं, हम यही चिंतन करते हैं कि अच्छा कैसे जो है बहुत सारा धन इकट्ठा कर लूँ, या कैसे जो है मेरे परिवारजनों का मैं कुछ कर दूँ मैं इनके लिए, मेरा मेरा जो भी है उसका क्या होगा, मेरी पत्नी का क्या होगा, मेरे बच्चों का क्या होगा, मेरे माता पिता का क्या होगा। तो ये इन्हीं सब में चिंतन होता रहा, मेरे घर का क्या होगा, मेरी जो नौकरी है उसका क्या होगा। तो ये मेरा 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 ये इसका क्या होगा, मेरा उसका क्या होगा, मुझे कुछ रोग तो नहीं हो जाएगा, इसको छू लूँगा तो कुछ रोग तो नहीं हो जाएगा, ये खा लूँगा तो कुछ रोग तो नहीं हो जाएगा। इस प्रकार का चिंतन ही चलता रहता है हमारा। तो निरंतर जो हम इसी प्रकार के चिंतन करते रहते हैं कि मेरा इस ये ना हो जाए, मेरा वो ना हो जाए। तो हमें निरंतर जो चिंतन होता है, जो हमारी चिंता होती है, वो सदा स्वयं को लेकर के होती है कि मेरे साथ ऐसा ना हो जाए, मेरे साथ वैसा ना हो जाए। तो यहाँ पे जो है अष्टावक्र जो है वो जनक महाराज से कह रहे हैं कि ये जो गुणों से घिरा हुआ शरीर है ये तो ऐसा ही है कि ये रहता है, आता जाता है, ये स्थायी नहीं है, ये आएगा जाएगा। हर व्यक्ति जो है वह छोटपन से, शिशु से जो है बालकपन में आएगा, बालकपन से किशोरावस्था में आएगा, किशोरावस्था से प्रौढ़ावस्था में आएगा, प्रौढ़ावस्था से वृद्धावस्था में आएगा, वृद्धावस्था से मृत्यु को जाएगा। तो ये तो ऐसे ही आएगा जाएगा आएगा जाएगा। तो यहाँ पे जीवन में जो भी घटना हो रही है वो ऐसे ही हैं कि आती हैं चली जाती हैं, आती हैं चली जाती हैं, कुछ भी जो होगा वो होगा फिर चला जाएगा। तो यहाँ पे कुछ स्थायी नहीं रहने वाला है, कुछ ऐसा नहीं जो कि निरंतर रहेगा। परंतु जो आत्मा है अर्थात जो स्वयं है, जो हमारा स्वयं है कि मैं मैं हूँ, ये ना आता है ना जाता है। हूँ वास्तव में जो है वो ना आता है ना जाता है, वो रहता है सदा की सदा। अस्तित्व जो है वो रहता ही है, तो वो सदा रहता है। तो हमारा जो अस्तित्व है वो ऐसा नहीं कि आएगा और जाएगा, वो सदा रहेगा। जैसे कोई फिल्म हम देखते हैं, किसी मान लीजिए सिनेमा हॉल में आप बैठे हैं या आप अपने टीवी के आगे बैठे हैं, तो एक कार्यक्रम आया फिर वो चला गया, फिर दूसरा कार्यक्रम आया वो चला गया, तीसरा कार्यक्रम आया वो चला गया, पर आप वहीं के वहीं बैठे हो, आप वहीं बैठे हुए सब कुछ देख रहे हो। तो हमको यही समझना है कि यहाँ पे जो भी कुछ हो रहा है ये आता है जाता है, शरीर आता है जाता है, जो भी यहाँ पे हमारी समस्याएं आती हैं जाती हैं, हमारे भीतर जो भाव हैं आते हैं जाते हैं, ये आते जाते रहते हैं, ये चलते रहते हैं ऐसे ही। और ये जो है ये हमारे हमारी जो जो आसक्तियाँ हैं उनके आधार पर यहाँ घटनाएं होती हैं। हम किससे आसक्ति करेंगे उसे अनुसार चीज़ें हो जाती हैं। तो ये बस ऐसे ही चलता रहता है। जिससे भी हम आसक्ति करेंगे तो उससे हम कर्म संचित करेंगे, कर्म संचित करेंगे तो उसका फल भोगेंगे, फल भोगेंगे, फिर कर्म संचित करेंगे, फिर फल भोगेंगे, कर्म संचित करेंगे, फल भोगेंगे, कर्म संचित करेंगे। और कर्म संचित जो होता है वो होता है हमारी आसक्तियों से। तो हम किस प्रकार की आसक्ति करते हैं, क्या हम चुनते हैं। भगवान ने हमको चुनने की जो है एक एक स्वाधीनता दी हुई है कि हम चुनते क्या हैं, तो हमारे चुनने के आधार पर ही घटनाएं घटती हैं। तो ये तो बस आता है जाता है, हमारे चुनने के आधार पर ही चलता रहता है। परंतु यदि व्यक्ति इस बात को जान ले कि मेरे चुनने से ही सब कुछ हो रहा है यहाँ पे, और मैं वास्तव में कहीं जाने वाला नहीं हूँ, मेरा कुछ होने वाला नहीं है, मैं ना कहीं आने वाला हूँ ना कहीं जाने वाला हूँ, मैं जहाँ हूँ वहीं का वहीं रहूँगा मैं, तो फिर व्यक्ति जो है वह शांति को प्राप्त करता है। तो इसलिए चिंतन के परे चले जाओ। चिंतन से ही तो आसक्तियाँ होती है ना। जब हम चिंता करते हैं हमारे भीतर जो है राग द्वेष उत्पन्न होता है, तो हम जो है कुछ कर देते हैं, डर के मारे, भय के मारे कर लेते हैं, या लोभ से कुछ कर लेते हैं। परंतु यदि हम चिंतन ना करें तो ना डर रहेगा, ना भय रहेगा, ना लोभ रहेगा, कुछ भी ऐसा नहीं रहेगा। तो ये जो कर्म और कर्म और फल का जो ये चक्र है उससे हम छुट जाएंगे। तो उस बात की जड़ को, उस बात की जड़ को उखाड़ देने के लिए यहाँ पे वो बता रहे हैं कि तुम ये जानो कि जो शरीर है ये तो रहता है, आता है, जाता है, इसका ये स्थायी नहीं है, ये रहेगा नहीं, ये आएगा जाएगा, फिर से आएगा फिर जाएगा, फिर आएगा फिर जाएगा। परंतु जो तुम हो, तुम ना आओगे ना जाओगे, तुम वहीं के वहीं स्थित हो, वैसे ही हो तुम और वैसे ही रहोगे सदा। तो इसलिए जो ये शरीर का आना जाना है और इससे हो रही जितनी भी घटनाएं हैं उसका चिंतन क्यों करते हो, उसकी चिंता भी क्यों करते हो? फालतू में चिंता करके जो है तुम कर्म संचित करते हो और अपने दुखों को और बढ़ाते रहते हो। तो इसलिए ये मत करो। वो यहाँ पे अष्टावक्र जो है जनक महाराज से कह रहे हैं। तो आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते।